दोस्तों, स्वागत है आपका TargetwithAjaysir में। आज एक महत्वपूर्ण न्यूज लेके आए हैं आपके सामने। इस कोरोना महामारी के बीच में पहली न्यूज ऐसी आई है जो आपको कहीं ना कहीं खुशी देगी, क्योंकि दिल्ली विश्वविद्यालय ने ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया की शुरुआत कर दी है। जी बिल्कुल सही देखा आपने, ऑथेंटिक न्यूज है और दैनिक जागरण के 21 जून के न्यूज़पेपर में ये आया हुआ है सेकेंड पेज पर। बहुत बड़ी न्यूज है, दिल्ली विश्वविद्यालय में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। अभी ये भारत का पहला विश्वविद्यालय है जिसने आवेदन प्रक्रिया का शेड्यूल जारी किया है। हम लोगों का सपना होता है, काफ़ी बच्चों का सपना होता है कि दिल्ली विश्वविद्यालय में एडमिशन कराएं, इसमें पढ़ाई करें, ठीक है। तो वो आपका सपना आप साकार होने का वक्त आ गया है, आप एडमिशन ले सकते हैं। चलिए एक बार इसका हम डिटेल देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा गया है, दिल्ली विश्वविद्यालय के डीयू प्रशासन की तरफ से पीजी पाठ्यक्रमों में, ठीक है, दाखिला के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है, ठीक है। और इसकी जो डीयू की जो प्रवेश शाखा यानी कि जो एडमिशन सेल की जो डीन है शोभा वागई ने शाम पाँच बजे गूगल मीट के थ्रू इसके बारे में जानकारी दी है, ठीक है। उन्होंने कहा है कि डीयू की दाखिला, ठीक है, उन्होंने कहा यहाँ पे आप देख सकते हैं डीयू की दाखिला 4 जुलाई तक खुली रहेगी और ये कल से यानी 20 जुलाई से, सॉरी 20 जून से ये शुरू हुआ है और ये आपका चलेगा 4 जुलाई तक। 20 जून से एडमिशन सेल शुरू हो गया है, ओपन हो गया है आपके एडमिशन के लिए। 20 जून से ये 4 जुलाई तक खुला रहेगा। इस बीच आप एडमिशन के लिए अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही उन्होंने कहा है कि स्नातक, पीजी, एमफिल एवं पीजी पाठ्यक्रमों में आवेदन करने के लिए पंजीकृत करा सकेंगे। कब तक? तो ये होगा आपका 4 जुलाई तक। साथ ही उन्होंने कहा है कि साथ ही उन्होंने कहा है कि 4 जुलाई के बाद दाखिला पोर्टल बंद कर दिया जाएगा, लेकिन आवेदन कर रहे छात्र अगस्त तक पहली कट ऑफ जारी, यानी पहली कट ऑफ इसकी अगस्त में आ रही है, यहाँ पे अब लिखा गया आपका, ठीक है, अगस्त तक इसकी पहली कट ऑफ जारी होगी, तब तक आप अपना डॉक्यूमेंट्स इस पर अपलोड कर सकेंगे। यानी कि 4 जुलाई के बाद भी आप अपना डॉक्यूमेंट्स इस पे अपलोड कर सकेंगे, लेकिन पहले कट ऑफ जारी होने के पहले तक, इसके बाद नहीं, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें क्या न्यूज है, ठीक है। पीजी, एमफिल एवं पीएचडी पाठ्यक्रमों में दाखिला लेने के लिए इनके इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी डीयू के वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है, ठीक है। आप डीयू वेबसाइट खोलेंगे तो उस पे आपको न्यूज मिल जाएगा, वो ऑलरेडी अपलोड हो गया है, ठीक है। साथ ही इस वर्ष दो नए पीजी पाठ्यक्रम इस साल दो नए, ठीक है, दो नए पीजी पाठ्यक्रम यहाँ पे देखिए, एमएससी बायोफिजिक्स और दूसरा एमए जर्नलिज्म, ये कोर्स इसमें नहीं था, इस बार जोड़ा गया है, ठीक है। एमए जर्नलिज्म और एमएससी बायोफिजिक्स दो नए पाठ्यक्रम भी शुरू किए गए हैं। साथ ही देखिए शोभा बागई ने बताया है कि डीयू की तरफ से अगस्त में कट ऑफ जारी किया जाएगा, और ऐसा इसलिए क्योंकि सीबीएसई बोर्ड का जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद से कट ऑफ जारी किया जाएगा, इसलिए अगस्त का टाइम लिया गया है, ठीक है। और साथ ही उस समय दाखिला पोर्टल दोबारा शुरू किया जाएगा जब सीबीएसई का रिजल्ट आ जाएगा बारहवीं का, उसके बाद से दाखिला दोबारा से खोला जाएगा और तीन दिन का आपको समय मिलेगा एडमिशन के लिए, तीन दिन का आपको समय दिया जाएगा एडमिशन के लिए, ठीक है। और प्रोफेसर शोभा ने बताया कि अगस्त में डीयू की नौ स्नातक, ठीक है, यहाँ पे आप देखिए प्रोफेसर शोभा ने बताया है कि अगस्त में डीयू की नौ स्नातक पाठ्यक्रमों की और पीजी की प्रवेश परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। इस तिथियों के बारे में भी छात्रों को जुलाई में बताया जाएगा। छात्र डीयू में दाखिला पोर्टल पर इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। साथ ही लिखा गया है ईडब्ल्यूएस एवं ओबीसी श्रेणियों के सर्टिफिकेट को अगस्त तक करा सकेंगे आप जमा, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया ईडब्ल्यूएस एवं ओबीसी श्रेणियों के सर्टिफिकेट को आप जमा करा सकेंगे अगस्त तक, ठीक है। और प्रोफेसर शोभा ने कहा है कि डीयू ईडब्ल्यूएस और ओबीसी श्रेणी से जुड़े छात्रों के पास अगर इन श्रेणियों के दस्तावेज नहीं है तो वो अगस्त तक जमा करा सकेंगे। यानी कि अगर आप 4 जुलाई से पहले, यानी कि एडमिशन डेट खत्म होने से पहले आपके पास अगर कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है ईडब्ल्यूएस ओबीसी श्रेणी में, तो आप उसको तुरंत तत्काल बनवा के अगस्त तक, यानी पहले कट ऑफ आने तक आप उसे जमा करवा सकेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला न्यूज क्या है, दस्तावेज की जांच के लिए देश भर के बोर्डों से की बातचीत, ठीक है। प्रोफेसर शोभा ने बताया कि छात्रों के बारहवीं की बोर्ड से जुड़े दस्तावेजों की जांच ऑनलाइन की जाएगी। इसके लिए मद, इसके मद्देनजर मई महीने के विभिन्न विभिन्न पहलुओं पर सीबीएसई से बातचीत हुई थी। डीयू प्रशासन ने देश भर के सभी बोर्डों को पत्र लिखा है कि वह अपना अपना लिंक साझा करें, अपना अपना लिंक साझा करें, जिससे डीयू के, जिससे डीयू जिससे डीयू उनके बोर्डों के छात्रों के दस्तावेजों की ऑनलाइन सत्यापन कर सके, ठीक है। कोई भी छात्र जाली दस्तावेज के आधार पर दाखिला न ले, इसलिए यह व्यवस्था की जाएगी, ठीक है। प्रोफेसर शोभा ने कहा है कि रक्षा बलों के बच्चों के दाखिले के मानदंडों को जुलाई तक जारी किया जाएगा। अभी भी, अभी रक्षा बलों के जुड़े बच्चों का शेड्यूल नहीं आया, इसके मानदंड शेड्यूल को जुलाई तक जारी किया जाएगा। ठीक है, अगला न्यूज़ देखते हैं, इसमें क्या लिखा गया है। ठीक है, डीयू के ओपन डेज की जगह अगले हफ्ते से होंगे वेबिनार। ठीक है, डीयू में डीयू में हर वर्ष दाखिला प्रक्रिया शुरू होने के बाद कई दिनों तक डीयू के नॉर्थ कैंपस में स्थित कन्वेंशन सेंटर में ओपन डेज आयोजन किया जाता है, ताकि बच्चे यहाँ पे इकट्ठा होकर अपना एडमिशन प्रक्रिया को पूरा कर सकें। इस बारे में प्रोफेसर शोभा ने बताया है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के इस दौर में डीयू में वेबिनार के जरिए ओपन डेज का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, अगले सप्ताह से आवेदन करने वाले छात्रों की इस वेबिनार की शुरुआत की जाएगी। ठीक है, अगले सप्ताह से आवेदन करने वाले छात्रों के लिए इस वेबिनार का शुरुआत किया जाएगा। ठीक है, अगला न्यूज इसमें देख लीजिए क्या है, केंद्रीकृत हेल्प डेस्क पर होंगे छह हेल्पलाइन नंबर। अभी कोई भी हेल्पलाइन नंबर जारी नहीं किया गया है, लेकिन जल्द ही हाल फिलहाल में छह छह आपके यहाँ पे लिखा गया छह हेल्पलाइन नंबर डीयू के वेबसाइट पर जारी किया जाएगा, जिससे छात्र स्नातक पीजी पाठ्यक्रमों के दाखिलों से जुड़ी समस्याओं को लेकर प्रश्न पूछ सकेंगे। अभी हेल्पलाइन नंबर जारी नहीं किया गया, जैसे जारी किया जाएगा हम आपको आपके तक पहुंचा देंगे, ताकि आप कोई भी जानकारी वहां से आप पता कर सकें। ठीक है, इसका देखते हैं अगली प्रक्रिया। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए पंजीकरण शुल्क, पंजीकरण शुल्क देख लीजिए, जनरल ओबीसी रजिस्ट्रेशन शुल्क आपका जनरल अगर ओबीसी से आप बिलोंग करते हैं तो ढाई सौ रुपया आपको देना पड़ेगा। एस सी एस टी दिव्यांग ई डब्ल्यू एस श्रेणियों के लिए सौ रुपया देना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन शुल्क। आगे देखते हैं, ई सी ए एवं खेल कोटे के लिए अतिरिक्त पंजीकरण शुल्क सौ रुपया देना पड़ेगा। ठीक है, इसमें अतिरिक्त के लिए आपको भी और भी सौ रुपया देना पड़ेगा। ये हो गया आपके रजिस्ट्रेशन के फी। आगे एग्जामिनेशन के फी अलग हैं। प्रवेश परीक्षा के लिए जनरल ओबीसी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको देना पड़ेगा साढ़े सात सौ रुपया। और प्रवेश परीक्षा के लिए एस सी एस टी दिव्यांग ई डब्ल्यू एस श्रेणी के लिए अतिरिक्त शुल्क तीन सौ रुपया आपको देना पड़ेगा। अगर आप दाखिला रद्द करवाते हैं तो एक हज़ार रुपया बड़ा अमाउंट आपको देना पड़ सकता है। ठीक है, अगर आपने दाखिला रद्द करवाया रजिस्ट्रेशन के बाद तो एक हज़ार रुपया आपको पे करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन रद्द करवाने के लिए। आगे न्यूज़ देखते हैं, इस बार कुछ चेंजिंग किए गए हैं जो महत्वपूर्ण हैं, पिछले साल तक नहीं थे। देख लीजिए चेंजिंग काफी महत्वपूर्ण चेंजिंग है। ठीक है, इस वर्ष इस वर्ष बीए प्रोग्राम में दाखिला लेते समय बारहवीं बोर्ड परीक्षा में जिन विषयों को पढ़ना जरूरी था उन विषयों को पढ़ाई नहीं करने पर वेस्ट फोर के कुल अंकों में से पाँच फीसद अंक नहीं कटेंगे। ठीक है, यानी वेस्ट फोर के तहत आपको सब्जेक्ट का चयन करना होता है। ठीक है, अगर आप हिस्ट्री पढ़ के आए हैं तो उससे जुड़े सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। साइंस पढ़ के आके अगर आप हिस्ट्री लेते थे तो पाँच प्रतिशत अंक आपके काट लिए जाते थे, जो इस बार अब नहीं कटेंगे। नीचे लिखा गया है, अगर किसी साइंस के छात्र को बीए प्रोग्राम में दाखिला लेना है तो उसके बेस्ट फोर के पाँच फीसद अंक नहीं कटेंगे। पिछले वर्ष तक ये पाँच फीसद अंक कटते थे। अगर आप मैथ या बायो से पढ़ के आते थे और यहाँ पे आपके बीए प्रोग्राम में एडमिशन लेते थे तो आपका पाँच फीसद अंक काट लिया जाता था, जो बहुत बड़ा अंक है आपके एडमिशन के लिए। लेकिन इस बार से यह व्यवस्था खत्म कर दी गई है। अब आपका एक भी अंक नहीं कटेगा, यानी कि आप सब्जेक्ट में चयन कर सकते हैं और आपका एडमिशन की संभावना पाँच प्रतिशत अधिक बढ़ गई है। ठीक है, आगे देखते हैं। खेल कोटे में सर्टिफिकेट के आधार पर दाखिला होगा। खेल कोटे में सर्टिफिकेट के आधार पर दाखिला होगा। वही ईसीए कोटे में एनएससीसी, एनसीसी, एनएसएस के सर्टिफिकेट को जमा करा सकेंगे। खेल कोटे में सर्टिफिकेट के आधार पर दाखिला होगा। वहीं ईसीए कोटे में NSCC, NCC, national cadet corps और एनएसएस के सर्टिफिकेट को जमा करा सकेंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। बीए ऑनर्स म्यूजिक एवं MA music, BA honours music या एमए म्यूजिक के पाठ्यक्रमों में आवेदन के लिए छात्रों को सात मिनट का वीडियो दाखिला पोर्टल पर पंजीकृत के पंजीकरण के समय अपलोड करना होगा। अगर आप बीए ऑनर्स म्यूजिक या फिर एमए म्यूजिक के पाठ्यक्रम में दाखिला लेना चाहते हैं तो सात मिनट का वीडियो रिकॉर्ड करके आपको डीयू के दाखिला पोर्टल पर अपलोड करना होगा पंजीकरण लेते समय। याद रखिएगा, भूलने की जरूरत नहीं है। दो तीन महत्वपूर्ण चीजें हमने बताई। जो सबसे क्या इस बार के बदलाव किया गया है कि अगर आप किसी और सब्जेक्ट से पढ़ाई करके आते हैं, यानी साइंस से करके आते हैं, और अगर आप आर्ट में एडमिशन लेते हैं यानी बीए प्रोग्राम में, तो आपका पाँच परसेंट नंबर नहीं कटेगा जो पिछले वर्ष तक कटता था। ये बहुत बड़ा न्यूज है। अगला जो न्यूज है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ओबीसी की फीस, एससी एसटी दिव्यांग ईडब्ल्यूएस श्रेणियों की फी और अतिरिक्त फी यहाँ पे दिया गया है। और जाते जाते एक और महत्वपूर्ण न्यूज बता दें कि इसका आखिरी डेट कब तक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। शुरू हुआ है ये कल से 20 जून 2020 से, और इसका आखिरी डेट है 4 जुलाई। 4 जुलाई इसका आखिरी डेट है। इसी बीच आपको आवेदन करना पड़ेगा, आप इसलिए इसी बीच आपको आवेदन करना पड़ेगा। और अगर ये आपको न्यूज़ अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें तुरंत दोस्तों, क्योंकि हम आपके लिए ऑथेंटिक न्यूज़ लेके आते हैं, महत्वपूर्ण न्यूज़ लेके आते हैं, ना कोई fake news होता है और ना ही हम आपको उलझाते हैं, ठीक है। टू द पॉइंट न्यूज़ है। दिल्ली विश्वविद्यालय ने आवेदन प्रक्रिया को ऑनलाइन शुरू कर दिया है, जो भारत का पहला आवेदन शुरू किया गया है किसी विश्वविद्यालय में, और बहुत लोगों का सपना होता है इस विश्वविद्यालय में पढ़ने की। तो तुरंत आप करिए रजिस्ट्रेशन, क्योंकि 4 जुलाई तक अपना आखिरी डेट इसने दे रखा है और कल से ये प्रक्रिया यानी शनिवार से ये प्रक्रिया शुरू हो गई है। Thank you so much. हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में, उनको ये खुशखबरी दें ताकि वो एडमिशन का ये प्रक्रिया को पूरा कर सकें। Thank you so much, love you all.